हेलो दोस्तों, नमस्कार, राधे राधे आप सभी को। तो अभी शाम का टाइम है और मैं यहाँ पे बना लेती हूँ मिर्ची का पकौड़ा। तो मैं पहले मिर्ची को धुल के सुखा ली थी और बीज से फाड़ ली हूँ, बीज उसमें बिल्कुल भी नहीं। और यहाँ पे मसाले तैयार कर लेती हूँ। मसाले में है धनिया पाउडर और मैं यहाँ पे ना खटाई डाल ली हूँ। खटाई मेरे यहाँ जो गांव से है उनको पता होगा कि खटाई बना के भी रखते हैं, उसमें मसाले वगैरह डाल देते हैं। तो पिसा हुआ अमचूर पाउडर नहीं था तो मैं खटाई का ऊपर का जो कैरी का होता है ना गूदा, तो उसको निकाल ली थी गूदे को और फिर <clears throat> mixer में डाल के ना पीस लूँगी। तो उसमें डालूँगी हल्दी, धनिया और मिर्ची आप डाल सकते हैं, तो मैं मिर्ची नहीं डालूँगी, थोड़ा सा गरम मसाला डाल, नमक डाल दूँगी। आप अपने हिसाब से मसाले तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जो है बेसन का घोल भी तैयार कर लेती हूँ। इसमें हींग डाली हूँ, नमक है, मिर्ची पाउडर है, गरम मसाला है, धनिया है। तो आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, जैसे आप कम ज़्यादा मसाला नमक खाते हो, मिर्ची खाते हो। तो मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा ना तो मिर्ची खाते हैं और ना ही बहुत ज़्यादा तीखा खाते हैं। तो हम लोग तो खा लेते हैं थोड़ा बहुत तीखा, और ये जो है ना इनको बिल्कुल भी तीखा नहीं खा पाते हैं, बच्चों जैसे ये खाना खाते हैं तो तीखा वगैरह इनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, ये खा ही नहीं पाते हैं। अगर तीखा हो गया ना तो फिर ये छोड़ देंगे, खाएंगे नहीं। <clears throat> तो इस तरह से मैंने मिर्ची को तल लिया है और फिर मसाले भर दूँगी। और जब हम इसको भरते हैं ना, जो मिर्ची में तेल लगा रहता है तो उसमें चिपक जाता है, तो हमें इसमें ना मसाले में अलग से तेल डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और फिर जो है जो बेसन का घोल बनाई हूँ उसमें डिप करके इसको तल लूँगी। तो इस तरह से मैं बनाऊँगी और खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। पहले मैं भी नहीं बनाती थी, एक दो बार जो है खाई तो मुझे अच्छा लगा, तो बच्चों को भी अच्छा लगा, तो अब बनाने लगी हूँ। और मैं आधा जो है बना लेती हूँ मसाले वाला और फिर आधा बाद में बनाऊँगी आलू भर के। तो <clears throat> आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा हमें सपोर्ट करिएगा। और वीडियो का कोई भी पार्ट अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक भी कर दिया करिए। लाइक से मुझे कुछ नहीं मिलता है, बस लाइक से इतना होता है ना कि हाँ इतने लोगों ने लाइक किए, इतने लोगों को वीडियो अच्छी लगी, यही होता है। और लाइक से ना तो पैसा मिलता है और ना सब्सक्राइबर से कुछ मिलता जुलता है कि बहुत सारे सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो बहुत सारा पैसा आएगा। तो जो पैसा आता है व्यूज का आता है, और व्यूज अगर आ रहा है तो फिर पैसा समझो आ रहा है। और ऐसा नहीं है कि सब्सक्राइबर का पैसा आता है। तो बहुत सारे लोग सोचते हैं ना कि लाइक या सब्सक्राइबर का पैसा आता है, तो ऐसा कुछ नहीं होता। जो भी पैसा आता है व्यूज का आता है। <clears throat> तो मैंने भर के पूरा तैयार कर लिया है और यहाँ पे ना मैं तल लेती हूँ। और रात के समय में थोड़ा सा लाइट का प्रॉब्लम हो जाता है तो मैं यहाँ सामने लाइट जला के रखी हूँ, लेकिन वो वाला नहीं, मतलब कि आता वीडियो में जो मतलब बहुत ज़्यादा साफ आए तो इस तरह से आता है रात में। तो इसलिए मैं जो है ना रात को बहुत कम वीडियो बनाती हूँ, क्योंकि मुझे खुद ही नहीं अच्छी लगती है उस वीडियो की क्वालिटी जो होती है ना, नहीं अच्छी लगती है जब तक खूब लाइट न रहे और एकदम क्लियर न दिखे। और फिर रात में उसके बाद कुछ भी नहीं बना, मतलब कोई भी वीडियो नहीं शूट की हूँ। और इधर सुबह हो गई है तो फिर प्रिया देखिए बदमाशी कर रही है, तो देख रही है कि मम्मी कैमरा लगा के रख दी हूँ और वो उधर से निकल नहीं रही थी और पर्दे के पीछे छुप रही थी। तो मैंने भी बोल दिया कि मैं आज ना तुमको वीडियो में ला के ही छोड़ूंगी। तो फिर आई इधर से तो फिर वीडियो बंद कर दी थी, तो फिर मैंने फिर से चालू किया। तो सबके बच्चे आ जाते हैं और मैं तो सोचती हूँ कि मेरी भी वीडियो में कोई आए तो कोई नहीं आता, बच्चे भी नहीं आते और ये भी बहुत शर्माते हैं, ये भी नहीं आते हैं। और इस समय ना मेरा गला बहुत ज़्यादा चोक हो गया है और जब वॉइस डाल रही हूँ ना तो बार बार खांसी आ रही है, बार बार कट करना पड़ रहा है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा ना गर्म पानी पी लेती हूँ और अभी मैं दवा छोड़ दी हूँ, नहीं खा रही हूँ। हाँ, हमें लगता है एक हफ़्ता हो गए हैं मुझे बीपी की दवा खाए, तो इन्होंने बोला कि धीरे धीरे छोड़ दो, तो छोड़ के देख रहे हैं, अगर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तो फिर छोड़ देंगे। और वैसे इमरजेंसी के लिए मैं रखती भी हूँ, जैसे मुझे लगता है कि नहीं बीपी बढ़ रही है ना तो मैं खा लेती हूँ। और अभी ऐसे डेली नहीं खा रही हूँ, होम्योपैथ वाली खा रही थी तो अब उसको भी बोल दिए हैं कि अभी जो है कुछ दिन छोड़ के देखिए, तो छोड़ दी हूँ, अभी तो कोई दिक्कत नहीं हो रही है। और यहाँ पे सुबह का जो रूटीन होता है, जैसे बेड ठीक करना, चादर उठाना और झाड़ू लगाना, तो वही सब काम शुरू हो गया है। और यहाँ टेबल पे ना बहुत ज़्यादा कचरा हो गया है, तो उसको भी मैं साफ़ कर दूँगी। और इनके कपड़े हैं ये जो मतलब चले गए हैं ये, तो इनके भी कपड़े रखे हुए हैं इधर, तो उसको भी मैं फोल्ड करके रख दूँगी। और ये धुले हुए कपड़े हैं तो इन्होंने इधर ही रख दिया था, यहीं पे पहने थे तो इधर ही उठा के सारे के सारे रख दिए हैं। और अभी मैं पतला वाला कंबल रख दी हूँ, तो यही ओढ़ा जाता है, ये भी अब रखना है, अब ओढ़ने लायक नहीं है, अब तो रात में फ़ैन चलाना पड़ता है। लेकिन फ़ैन चला लो ना तो पतले कंबल जो है ओढ़ लो तो सही रहता है, नहीं तो फिर जैसे कॉटन वाले ओढ़ लो ना तो उसमें बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है।
और यहाँ पे मैं बुक कॉपी इनकी है तो इधर उधर ये भी बिखरी हुई है और थोड़ा बहुत सामान है, थोड़ा बहुत कचरा है टेबल पे, तो इसको भी मैं साफ़ कर लूँगी और फिर उसके बाद झाड़ू लगाऊंगी। तो आज मैं थोड़ा सा ना टेबल के नीचे भी झाड़ू लगाऊंगी। वैसे क्या होता है कि जल्दी जल्दी इधर उधर झाड़ू मार के निकाल लेती हूँ और जब बैठ के झाड़ू लगाते हैं, जैसे कुछ सामान रहता है बैठ के झाड़ू लगाइए, टेबल हुआ इधर तो बेड के नीचे तो खाली रहता है, बेड के नीचे तो डेली झाड़ू लग जाती है, उधर उधर जो है टेबल के नीचे ना झुक के झाड़ू नहीं लग पाती है, तो उसमें जो है बैठ के ही लगाना पड़ेगा। यहाँ पे इनका कपड़ा सबसे पहले फोल्ड करके हटा दी हूँ और जैसे झाड़ू वगैरह लगाते हैं तो थोड़ी बहुत तो धूल मिट्टी आती ही है, तो जो साफ कपड़े होते हैं उसको हटा दी हूँ। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा चेयर पोंछ ली और टेबल, और यहाँ कूलर जो रखा हुआ है ना इस पे भी बहुत ज़्यादा धूल आ गई है, क्योंकि आजकल ना मैं टाइम नहीं दे पाती हूँ, थोड़ा सा तबीयत भी इधर उधर होता रहता है और जो काम है ना अभी छोटा दिन हो रहा था तो टाइम भी नहीं मिल रहा था। तो देखिए गले में बार बार मेरे फंस रहा है, तो इसके लिए मैं सॉरी। और मैं झाड़ू से ना फिर कूलर के ऊपर साफ़ कर दी, क्योंकि कपड़े से नहीं साफ़ हो रहा था और कूलर के पीछे भी थोड़े जाले वगैरह लगे थे तो उसको भी निकाल दी और चेयर को भी हटा के मैं इधर जो है ना ब्लोअर भी रखा हुआ है तो इसको भी मैं साफ़ कर दूँगी कॉटन के कपड़े से। और फिर इसको भी आज मैं रख दूँगी, क्योंकि अब इसकी ज़रूरत है नहीं, अब इसकी ज़रूरत तो एक साल में फिर लगेगी अगली साल। और फिर इसको ना कॉटन के कपड़े से अच्छे से साफ़ कर दूँगी और फिर इसके कार्टून में ही भर के रख। और किचन के ही टाड़े पे रखना पड़ता है जो तो मतलब कि ऐसे छोटे मोटे सामान है जो कि कभी कभार यूज होते हैं तो उसको किचन के ऊपर ही रख देती हूँ। और वैसे कोई रूम में ना टाड़ वगैरह तो है नहीं, अलमारी के ऊपर जो रैक है तो बहुत ऊपर है, तो छोटी वाली सीढ़ी लगाओ तब ऊपर पहुँचो। तो मैं जो मतलब कि ऐसी जगह रखती हूँ किचन में, मैं आराम से पा जाती हूँ, खुद से रख लेती हूँ और ख़ुद से उतार लेती हूँ जब ज़रूरत पड़ती है। तो इसको रख दूँगी, तो उसके बाद फिर देखूँगी। <clears throat> अभी तो फ़ैन नहीं किचन का निकालना है, तो अभी तो फ़ैन की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है किचन की, देखेंगे एक हफ़्ते बाद अगर ज़रूरत पड़ेगी तो उतार लूँगी, नहीं तो फिर गांव से आऊँगी ना, छुट्टियों हो जाएंगी, गांव से आऊँगी उसके बाद फिर निकालूँगी, क्योंकि कार्टून में रखा है और बाहर रहेगा ना तो इधर उधर फिर गंदा भी हो जाएगा। और चूहे का इंतज़ाम कितना भी करिए तो चूहे तो कहीं ना कहीं से दिख ही जाते हैं। अभी तीन कुछ दिन पहले निकाले थे जाले में बजा के, और फिर एक चूहे घुस गई है तो इधर उधर दौड़ती रहती है।
तो कोई कोई सामान ऐसा होता है ना कि डर लगता है कि तार वार काट दें और कपड़े और जैसे कुछ सामान होते हैं, लाइट के तार वगैरह काटने का डर रहता है, तो चूहे से थोड़ा सा डर डर लगता है। और हम लोग मारते नहीं हैं तो इसलिए वो बची रहती है। तो यहाँ पे मैं चढ़ लेती हूँ ताड़ पे और इधर मैं स्लैब पे चढ़ लेती हूँ। जब मुझे कुछ भी उतारना रहता है ना तो ऐसे चढ़ लेती हूँ <laughs> और मैं ज़्यादा किसी को बोलती नहीं हूँ कि चढ़ लो उतार दो। और ये देखते हैं ना तो गुस्सा भी करते हैं कि तुम चढ़ जाती हो। और जो स्लैब है ना तो बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है, तो ये बोलते हैं कि कभी तुम लेके गिर जाओगी तो चढ़ा मत करो, क्योंकि मेरी शरीर भारी है। तो बोलते हैं गुड़िया को चढ़ा दिया करो। और गुड़िया मेरे हिसाब से काम तो करेगी नहीं, मुझे कहाँ रखना है, कैसे सेट करके रखना है, तो ये सब तो अपन अपन जो बड़े लोग हैं वही कर पाएंगे, जो मतलब काम कर रहे हैं, किसको कैसे रखना है किसको कैसे नहीं रखना है, तो बड़े लोग ही कर पाते हैं। छोटे बच्चे तो बस हाँ सामने डिब्बा है उतार के नीचे रख दिए और फिर भागा उसको ऊपर, फिर दोबारा से रखेंगे भी नहीं, फिर तो हमें ही रखना पड़ता है। तो कार्टून में भर के रख दूँगी और ऊपर से लगा दी हूँ पेपर, उसके बाद कार्टून का ढक्कन बंद कर दी हूँ। और ये है फ़ैन, तो फ़ैन भी अभी मैं ऐसे ही उसके ऊपर रख दे रही हूँ, तो ये आसानी से फिर मुझे ज़रूरत पड़ेगी तो ले लूँगी। और इधर डिब्बे उब्बे रखे हुए हैं और किचन का अभी जो हालत है ना थोड़ा सा ख़राब है, तो इसको भी सोच रही हूँ कि होली के पहले ना मैं सेट कर दूँगी। डिब्बे सारे इधर उधर हो गए हैं। और ये भी है ना जो रैक दिया हुआ है ना कि इसमें छोटे ही डिब्बे आते हैं और थोड़ा बड़े डिब्बे नहीं आ पाते हैं। अगर ज़रा भी बड़ा है ना तो नहीं आते हैं, तो बहुत दिक्कत होती है। और मैं यहाँ पे ना <clears throat> चाय बना लेती हूँ। चाय कूट रही थी देखिए खल में, तो उसमें चिपक गया और उंगली से निकल ही नहीं रहा था, तो मैं चम्मच से उसको थोड़ा सा ऊपर करके फिर कूट लेती हूँ। और स्लैब पे नहीं कूट रही हूँ क्योंकि <laughs> चूहा दिखा था, तो चूहा तो कभी भी दौड़ लगाता रहता है। जैसे हम किचन से इधर उधर गए ना तो तो हर जगह दौड़ता रहता है, तो इसलिए खल में ही कूट रही हूँ। मन नहीं करता है ऐसे, जब कुछ भी देख लीजिए ना तो मन नहीं करता है। तो और मैं चाय वाय पी ली, उसके बाद फिर यहाँ पे पड़े हुए थे नाश्ते के बर्तन। और ये लोग आज घर में हैं, इन लोग का पेपर चल रहा है तो फिर घर में है, तो फिर <coughs> तो जब घर में रहते हैं ना और ज़्यादा आइटम रहता है ना तो फिर बहुत ज़्यादा जो है बर्तन निकलते हैं। और मेरी आदत है ना, मैं नहाने के पहले किचन वगैरह अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ, तब जाती हूँ नहाने। हाँ कभी कभी ऐसा होता है कि जल्दी नहा लेती हूँ। जब मैं जल्दी नहाती हूँ ना तो भी मैं किचन साफ़ करके ही नहाती हूँ, ताकि मुझे किचन एकदम साफ़ सुथरा मिले। झाड़ू पोछा मेरा भले रह जाए, बिस्तर समेटना रह जाए। और नहाने के बाद फिर पानी वाला काम करिए तो फिर तुरंत तुरंत गीले हो जाते हैं। और ऐसे पहले कर लेते हैं ना तो फिर और काम जो होते हैं करते रहिए उसको।